Good afternoon students. Resources room for inclusive education, समावेशी शिक्षा के लिए साधन संपन्न योजना, ये आज का हमारा टॉपिक है। इसमें जो रिसोर्सेज रूम के बारे में बताया कि जो विद्यालय होते हैं समावेशी इंक्लूसिव एजुकेशन के लिए रिसोर्सेज रूम का होना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि जो इस दौरान जो शिक्षा ली जाती है, परिधि, इस परिधि, शिक्षा की परिधि के दौरान जो विद्यालय हैं उनमें रिसोर्सेज रूम होना बहुत ही आवश्यक है। और इन रिसोर्सेज रूम में एक विशिष्ट कक्षा होती है एक तरह की, ठीक है, जिन्हें दिखाई नहीं देता उन्हें विजुअल, ऑडियो, यानी कि हर किसी, हर जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे होते हैं उनकी फैसिलिटी के हिसाब से उस रिसोर्सेज रूम में हर एक चीज़ उपलब्ध करवाई जाती है। इस विशेष इसमें फिर एक रिसोर्स टीचर भी रखा जाता है। फिर इस कक्ष में एक इंस्ट्रक्शनल मटेरियल से युक्त किया जाता है, यानी कि इसमें सारी सामग्रियाँ उपलब्ध करवाई जाती हैं। इसके अलावा वही प्रत्यक्षीकृत प्रशिक्षण और लैंग्वेज डेवलपमेंट, भाषी विकास, मोटर ट्रेनिंग होती है, सामाजिक व संवेगात्मक विकास होता है और स्किल डेवलपमेंट के लिए ये सारी अनुदेशन सामग्रियाँ वहाँ पर उपलब्ध होती हैं। अब रिसोर्सेज रूम का जो आकार है छोटा होता है, ज़्यादा बड़ा नहीं होता, क्योंकि ऐसा आ, ऐसे रूम में एक शिक्षक कम से कम 20 विद्यार्थियों को, क्योंकि ज़्यादा स्पेशल एजुकेशन सॉरी डिसेबिलिटी वाले जो बच्चे होते हैं वो उस रूम में ज़्यादा नहीं रख सकते ना, कि ताकि अगर डिसेबिलिटी है तो वो अगर 20 बच्चों की भी है तो टीचर का उस रिसोर्सेज रूम में उन 20 बच्चों के ऊपर पूरा ध्यान रहता है, ठीक है। उसमें उन विद्यार्थियों को बैठने की व्यवस्था की जाती है। एक उनको यानी कि व्यवस्थित तौर पर एक विद्यार्थी पांच विद्यार्थियों के समूह को शिक्षण अधिक्रम का प्रशिक्षण दिया जाता है, यानी कि ग्रुप में एक से पाँच तक के, ठीक है। फिर उसके बाद सत्र की अवधि सामान्यतः 20 से 45 मिनट के बीच ही होती है। उनका जो टाइम है क्लास का वो 20 से 45 मिनट्स का होता है। और नियमित वर्ग कक्षा की जो तुलना की जाती है वो रिसोर्सेज रूम है वो जो वो आरामदायक होते हैं, ठीक है, उनके लिए आरामदायक होने चाहिए, वो उनकी हर एक चीज़ की फैसिलिटी वहाँ होनी चाहिए। अब रिसोर्सेज रूम का जो क्षेत्रफल है करीब 150 वर्ग मीटर के हिसाब से होना चाहिए, जिसमें रोशनी का प्रबंध, खुली हवा, आगमन से उपयुक्त की व्यवस्था होनी चाहिए वहाँ पर, ठीक है। ये आए, ये हुआ हमारा समावेशी शिक्षा के जो कैसे रिसोर्सेज रूम में क्या क्या चीज़ों की फैसिलिटी होनी चाहिए। फ़ंक्शंस की बात करें, अगर हम कार्य की बात करें तो कुछ मूलभूत उपकरणों का संचयन करना होना चाहिए। संसाधन शिक्षक अथवा सामान्य शिक्षक की सहायता से उन्हें सहायता पहुंचाना, चाहे वो नॉर्मल टीचर हैं चाहे वो वहाँ पे हैं, तो वो उनको उनकी फैसिलिटी के हिसाब से वहाँ उनको ये सारे उपकरण मिलने चाहिए। संसाधन व सामान्य शिक्षकों की समस्या को संयुक्त रूप से सुलझाना, शिक्षक प्रशिक्षण होना चाहिए, ठीक है। कार्य इसमें ये होने चाहिए कि अध्यापक के क्या कार्य है, इसे माता पिता व अभिभावकों को परामर्श देना, शिक्षक शिक्षा को सुचारू रूप से चलाने हेतु आवश्यक नीतियों को अपनाना चाहिए और जो सामान्य बालकों की अपेक्षा शारीरिक रूप से बंधित बालकों को उच्च शिक्षा की तरफ अधिक उनको लाना चाहिए, ठीक है, आसानी से, ताकि वो शिक्षा को ग्रहण कर सकें, ठीक है। उसके बाद ऐसे बालक जिनको सामान्य स्कूल में विशेष कक्षा अथवा विशेष शिक्षा संस्थान शिक्षण हेतु उपलब्ध करवाने चाहिए। बालक की योग्यताएँ व रुचि के अनुसार शिक्षा के स्तर को सुनिश्चित करना चाहिए, ठीक है, ताकि जो नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं वो उनके शिक्षण के दौरान शिक्षा छोड़कर जाने वाले निःशक्त बालकों की संख्या में कमी आ सके, ठीक है बेटा। रिसोर्सेज रूम के आ, ये कार्य होंगे। फिर उसके बाद उन्होंने शारीरिक और मानसिक रूप से बंधित बालकों के लिए पुनर्वास योजना की बात की है। उन्होंने बोला है कि जो निःशक्त व्यक्तियों के रोजगार हेतु पंजीकरण के लिए जो राष्ट्रीय पुरस्कार कर कटौती रोजगार योजना विशेष कार्यशाला उपलब्ध करवाई जाती है, ठीक है। इनके लिए एक केंद्र होता है और राष्ट्रीय पुनर्वास और राष्ट्रीय पुनर्वास राष्ट्रीय सूचना केंद्रों का प्रारंभ किया जाता है। इसमें गैर सरकारी संस्थाएँ पिछले कई वर्षों से इनकी सहायता कर रही हैं। बंदित बालकों के पुनर्वास के लिए उन्होंने व्यावसायिक पुनर्वास केंद्रों की स्थापना की है और राष्ट्रीय संस्थान भी इस दिशा की ओर जागरूक हो रहे हैं। यानी कि इन जो निःशक्त व्यक्तियों के लिए नौकरी में तीन प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया गया है, ठीक है बेटा। नेक्स्ट उन्होंने बात की है कक्षा में पढ़ने वाले छात्रों के माध्यम से अन्य छात्रों को पढ़वाना।
अब नॉर्मल डिस नॉर्मल स्टूडेंट्स भी हैं और डिसेबिलिटी भी स्टूडेंट्स भी हैं। अब नॉर्मल बच्चे भी उनको पढ़ा सकते हैं, ऐसा नहीं उनकी हेल्प कर सकते हैं। तो इस प्रणाली का जो उपयोग है वो दो स्तरों पर किया जाता है। पहला स्तर एक विद्यालय परि, परिवेश में एक अध्यापक की निगरानी में किया जाता है और दूसरा एक छात्र दूसरे को पढ़ाए। ठीक है, यानी कि पहला एक विद्यालय परिवेश में एक अध्यापक की निगरानी में एक छात्र दूसरे को पढ़ाए और दूसरे छात्र इस क्षेत्र में मगर विद्यालय की पाठ्यचर्या से जुड़ी गतिविधियों के रूप में उसे स्वीकार करते हैं। ठीक है, समझ आई बेटा? इसमें पहले तो अध्यापक तो उनकी निगरानी में रखेगा ही, एक छात्र दूसरे छात्र को पढ़ा सकता है। दूसरा छात्र इस क्षेत्र में जो विद्यालय की जो पाठ्यचार्य जो होती है उसकी गतिविधियों से जुड़ी होती है, उनसे उनको भी वो स्वीकार करे और विद्यालय से बाहर के बच्चों को पढ़वा पढ़ाने के लिए समुदाय से संपर्क करते हैं कि जो बच्चे, जो पेरेंट्स बिल्कुल ही नहीं अपने बच्चों को भेजना चाहते तो वो उनको बाहर भी उनके साथ पढ़ा सकते हैं। सुव्यवस्थित रूप से संगठित किया जा सकता है और भारतीय शिक्षा के लिए उन्हें लाभदायक बनाया जा सकता है। ठीक है, यानी कि हमें उस तरह से भी उनकी हेल्प दूसरी तरह से भी हम उनकी हेल्प कर सकते हैं। अब कक्षा कक्ष में अध्यापक के अध्यापक को छात्रों से मित्रतापूर्वक और मित्रतापूर्वक और सहयोग के साथ व्यवहार करना चाहिए, फ्रेंडली रहना चाहिए और वो अपने साथियों से सीखने या बच्चे या बच्चों से कुछ सीखने की जो शिक्षा क्रम क्रम होता है वो उस पद्धति को तेज़ी से बढ़ाना चाहिए कि कुछ बातें हमें उनसे भी सीखनी चाहिए और कुछ उनको अपनी तरफ से सिखानी चाहिए। ठीक है बेटा, ट्यूटरों की मदद से हम ये कुशल कार्य कर सकते हैं। ट्यूटर को काम को मान्यता देने की एक विधि भी विकसित की जानी चाहिए कि उनकी काम को टाइम टेबल के हिसाब से उनसे काम करवाए। ठीक है, दूसरा नेक्स्ट उन्होंने बात की कि शिक्षक के लिए एक उचित प्रशिक्षण प्रणाली होनी चाहिए, प्रॉपर ट्रेनिंग फॉर टीचर्स। अब ऐसे बच्चों को पढ़ाने के लिए एक स्पेशल टीचर्स को ट्रेंड किया जाता है। ठीक है, जिला प्रदेश शिक्षक कार्यक्रम दो प्रकार के प्रशिक्षण कार्यक्रम चला रही है। पहला, भारतीय पुनर्वास परिषद के आधारगत पाठ्यक्रम के अंतर्गत संचालित प्रशिक्षण। ठीक है, पहला पुनर्वास परिषद के आधारगत पाठ्यक्रम के अंतर्गत संचालित प्रशिक्षण, उसका जो ब्रिज पाठ्यक्रम होता है वो एकीकृत शिक्षा के तीन या पाँच दिनों तक प्रशिक्षण में शामिल, यानी कि दो या तीन दिन की उनकी ट्रेनिंग दी जाती है। दूसरा जो होता है यानी कि आप सेवाकालीन के दौरान ये प्रशिक्षण कार्यक्रम में यानी कि शामिल किया जाता है। पहले यानी कि जॉब करने से पहले जो प्रशिक्षण लिया जाता है, फिर डूइंग जॉब के आधार पर उन्हें ये प्रशिक्षण दिया जाता है, ठीक है। यानी कि इसमें उनको वो कोर्सेज करवाए जाते हैं जिनके द्वारा वो ऐसे स्पेशल बच्चों को यानी कि ऐसे स्पेशल बच्चों को ट्रेनिंग, अच्छे से ट्रेनिंग दे सके। अब इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय यानी इग्नू विश्वविद्यालय स्तर पर दूरवर्ती शिक्षा चला रहा है। इसमें क्या होता है, इग्नू वाले क्या करते हैं, अपने कार्यक्रम को निःशक्त छात्रों की आवश्यकता के अनुसार उन्होंने खोला है कि डूइंग जॉब के जैसे कि अब अगर हम नौकरी कर रहे हैं तो नौकरी के साथ साथ हम पढ़ भी सकते हैं, हम उस चीज़ को ग्रहण कर सकते हैं। तो उनकी जो अध्यापकों की तैयार निःशक्त व्यक्ति जो स्टूडेंट्स होते हैं उन्हें उच्च शिक्षा के क्षेत्र में यह योजनाएँ तैयार की हैं और अध्यापक की तैयारी के लिए भी ये यानी कि बहुत ज़्यादा उन्हें सहयोग देते हैं। अब ये इसमें जो अध्यापक होते हैं उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है और ऐसे प्रशिक्षण तैयार किए जाते हैं, प्रशिक्षण के द्वारा उन्हें तैयार किया जाता है ताकि वो बच्चों को ट्रेनिंग दे सकें। अब लैंग्वेज की बात करें, जो भाषा का अध्ययन है वो और शिक्षण का माध्यम है, वो भारत के अनेक शैक्षिक चिंताओं में शामिल होता है, ठीक है। अब अलग अलग तरह की भाषाएँ बोली जाती हैं, उनकी हमारे हाँ हमेशा मातृभाषा और क्षेत्रीय भाषा पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, उनके विकास की पैरवी की जाती है, ठीक है। और 1986 की नीति ने 1968 एट की भाषा नीति को अपनाया था, ठीक है। उसमें उन्होंने एनसीईआरटी के अपने पाठ्यक्रम ढांचे में विद्यालय शिक्षा के सभी चरणों में शिक्षा के माध्यम के रूप में मातृभाषा और क्षेत्रीय भाषा की सिफारिश करता है, ठीक है बेटा। यानी कि उसमें हम जो लैंग्वेज सिखाते हैं, एक तो हम उसे क्षेत्रीय भाषा के आधार पर सिखाते हैं और दूसरी उनको हम अपनी मातृभाषा के। अब टास्क बुक की बात करें, एनसीईआरटी ने पहली बार 1977 में विद्यालयों के लिए एक राष्ट्रीय पाठ्यचर्या तैयार किया है। उस पाठ्यचर्या की समीक्षा की उन्होंने, एक समिति का गठन किया जिसमें पाठ्य पुस्तकों के बारे में गांधी की ने लिखा था कि अध्यापक पाठ्य पुस्तक से पढ़ाता है और अपने छात्रों को मौलिकता का गुण नहीं देता। यानी कि उन्होंने बोला है कि केवल बुकिश लैंग्वेज ज़रूरी नहीं है कि जो हम पढ़ते हैं वो बुकिश लैंग्वेज के द्वारा ही हम उस चीज़ को सीखते हैं, ठीक है।
कि वह स्वयं ही पाठ्य पुस्तकों का गुलाम बन जाते हैं, लेकिन उन्हें मौलिक बनाने का अवसर और समय नहीं पाते। तो इसलिए लगता यही है कि जो पाठ्य पुस्तक जितने कम हों, अध्यापक और जो स्टूडेंट्स हैं, उनके जो आपस में रिश्ते हैं, वो बेहतर होंगे। ठीक है? उनको बुकिश लैंग्वेज की बजाय अपने यानी कि और मौलिक जो अधिकार है, मौलिक अवसर हैं, ये उन्हें पढ़ाने चाहिए। ठीक है? नेक्स्ट उन्होंने स्टडी मटेरियल की बात की, स्टडी सिस्टम्स की बात की। उन्होंने निःशक्त बच्चों के लिए एक विशेष महत्व रखता है अध्ययन। अगर बाल केंद्रित शिक्षा का व्यवहार किया जाए, उन बच्चों की विशेष आवश्यकता पूरी हो सकेगी। यानी कि अगर उन बच्चों को विशेष आवश्यकता दी जाए, उन्हें वो सभी पद्धतियाँ, वो सामग्रियाँ उपलब्ध करवाई जाएँ, जिसके आधार पर वो डिसेबिलिटी चाइल्ड वाले बच्चे उस चीज़ को वो आसानी से सीख सकें। इस नीतिगत घोषणाओं को देखें तो कम से कम यह संतोष मिलता है कि जो एन सी आर टी द्वारा विद्यालय बोर्ड भी इसकी कार्रवाई योजना द्वारा अपने आप को इस सूची में पेश करते हैं। ठीक है बेटा? ठीक है बेटा, नेक्स्ट उन्होंने बात की एग्जामिनेशन सिस्टम की। भारत में जो छात्र हैं परीक्षा के लिए पढ़ाई करते हैं, ठीक है, यह उनके भविष्य में बल्कि भाग तक को निर्धारित करती है। कुछ को आनंद मिलता है, अधिकांश को दुख और तनाव देती है। यानी कि कई इंटरेस्ट से पढ़ते हैं, कोई बोझ से पढ़ते हैं उस चीज़ को। तो परीक्षा में सफलता पाने में जो भाग्यदारी है वो सारी भूमिका भूमिका होती है, वो भाग्य की होती है। परीक्षा जो होती है वो बच्चों को और ख़ासकर ग्रामीण अभावग्रस्त और निःशक्त बच्चों को विद्यालय से बाहर खदेड़ देती है। कहने का मतलब है कि वो बच्चे कुछ नहीं कर पाते हैं, इसलिए उनको आगे मोटिवेट करने के लिए, उन्हें इस तनाव से दूर करने के लिए जो उनकी परीक्षा पद्धति है उनको थोड़ा आसान बनाना चाहिए, ताकि वो इस चीज़ को बोझ ना समझें और उस चीज़ को आसान समझें और वो उस चीज़ तक पहुँच पाएँ और शिक्षा के प्रति अपनी सफलता को बयान कर सकें। ठीक है, नेक्स्ट उन्होंने इसी में बात की, उन्होंने बोला कि कि जो नियमित विद्यालय होते हैं उसमें निःशक्त बच्चों के समावेश के बारे में भारत ने विकसित देशों की अपेक्षा एक बेहतर हालात में है।
इसमें अगर आज हम पच, जो पश्चिमी शिक्षा शास्त्री विद्यालयों की बात करें तो इसमें समावेशी शिक्षा को शामिल करने की पैरवी कर रहे हैं, ठीक है। इसमें कम आयु वाले बच्चों का चयन किया जाता है, उन्हें वो सारी फैसिलिटी उपलब्ध करवाई जाती है ताकि वो उस चीज़, शिक्षा को अच्छे से ग्रहण कर सकें, ठीक है। नेक्स्ट उन्होंने इसमें उन्होंने पहले शारीरिक और मानसिक रूप से बंधित बालकों के लिए पुनर्वास योजना की बात की। अगर वो बच्चे वहाँ पढ़ने आ रहे हैं तो उन्हें हॉस्टल का उपलब्ध, हॉस्टल उपलब्ध करवाना चाहिए। उसमें वो सारी फैसिलिटी होनी चाहिए जो उनको उस विद्यालय में मिलनी चाहिए, चाहे वो शारीरिक रूप से ग्रस्त हो या वो मानसिक रूप से ग्रस्त हो। फिर उन्होंने कक्षा में पढ़ने वाले छात्रों के माध्यम से अन्य छात्रों को पढ़ाना, यानी कि जो और बच्चे पढ़ रहे हैं, अगर कोई बच्चा है बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है तो वो दूसरे बच्चों की भी हेल्प कर सकते हैं। अब उन्होंने प्रॉपर ट्रेनिंग फॉर टीचर्स की बात की। ऐसे बच्चों को पढ़ाने के लिए एक प्रॉपर टीचर की आवश्यकता होनी चाहिए जिसमें वो सभी सबसे पहले पेशेंस होने चाहिए उस बच्चों को संभालने में, उस उसकी आ, कमियों को दूर करने के लिए, उस उसकी जो भी एक्टिविटी है उसको आ, समझने के लिए एक स्पेशल ट्रेनिंग दी जाती है। ये जो कोर्सेज होते हैं ये जैसे कि मान लो डूइंग जॉब भी की यानी कि जॉब करते करते भी कर करवा सकते हैं। ये पहले तो यानी कि ये जो ये ट्रेनिंग प्रशिक्षण होता है ये दो या तीन दिन का होता है। नेक्स्ट उन्होंने लैंग्वेज की बात की। लैंग्वेज में उन्होंने अपनी मातृभाषा और अपनी जो क्षेत्रीय भाषा की बात की है उसके बारे में उनको पहले ज़्यादा ज्ञान करवाया जाता है, ठीक है। फिर पाठ्य पुस्तक की बात की, टास्क बुक्स उनकी कैसी होनी चाहिए, वो भी उनकी फैसिलिटी के हिसाब से होनी चाहिए। अब स्टडी सिस्टम की बात करें, जो अध्ययन की पद्धति है वो भी इजी होनी चाहिए, ठीक है। और परीक्षा पद्धति, एग्जामिनेशन सिस्टम भी उनके हिसाब से ही होना चाहिए, नहीं ना ज़्यादा टफ होना चाहिए और ना ही ज़्यादा इजी होना चाहिए, ठीक है। अब अब डिसेबिलिटी चाइल्ड है तो उनको उसी के हिसाब से यानी कि उन्हें मोटिवेट करना चाहिए। फिर उन्होंने इसमें आ, आ, अगर हम इंक्लूसिव मॉडर्न टाइम की बात करें तो इसमें sorry helping material for inclusive school की हम बात करेंगे नेक्स्ट, जिसमें समावेशी विद्यालयों के लिए एक सहायक साधन माना गया है, ठीक है। अब हेल्पिंग मटेरियल क्या क्या होना चाहिए अब उन बच्चों के लिए, ठीक है, इंक्लूसिव स्कूल में सबसे पहले पाठन और लेखन अधिगम शैली में सहायक साधन, supportive material in reading and writing learning.
ठीक है? इसमें सबसे पहले जो बात आती है कक्षा में पढ़ाते समय जो ब्लैक बोर्ड है पर उसमें मुख्य बिंदुओं को लिखते जाएँ, यानी कि मेन मेन जो पॉइंट्स हैं उनमें उनको हम ब्लैक बोर्ड पे मेंशन करते रहें। फिर छात्रों को अधिक लिखने का अभ्यास कराएँ। फिर छात्रों को जो स्टूडेंट्स हैं उनको शब्दकोश और अन्य स्रोत सामग्री उपलब्ध करवाएँ, जैसे बुक्स हो गई, चार्ट्स हो गए, कुछ और मटेरियल्स जिसके द्वारा वो उनके शब्दकोश में और ज़्यादा यानी कि उनके भाषा में और ऐड हो सके। भाषा अभ्यास के लिए उन्हें ग्राफ, चार्ट, अन्य गणित आंकड़ों का प्रयोग करवाएँ। फिर छात्रों को अधिक से अधिक मुख्य जो नोट्स बनाने के लिए प्रेरित करें। उन्हें कहें आप वो जो नोट्स हैं उस चैप्टर को पढ़ें और ख़ुद नोट्स बनाएँ और जिन्हें वह अपने शब्दों में लिखें, ठीक है, ताकि बुकिश लैंग्वेज अपने टाइप से लिखे हुए क्वेश्चन पढ़ें और फिर उनको लिखें। छात्रों को अधिक से अधिक जो हैं ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस जो होते हैं उनको लिखने के लिए प्रेरित करें, ठीक है। ये पाठन लेखन अधिगम शैली में सहायक साधन होगा उनको पढ़ने सपोर्टिव मटेरियल के लिए, ठीक है। ये बच्चों जो ये डिसेबिलिटी चाइल्ड हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट जो है उन्होंने बात की supportive material in listening learning की, श्रवण अधिगम में सहायक साधन। अब सुनने के लिए श्रवण अधिगम शैली वाले छात्रों को एक ही कक्षा में पढ़ने वाले निम्नलिखित उपाय हैं। पहला उपाय ये है कि जो विद्यार्थी हैं उनकी जो पाठन सामग्री को मौखिक रूप से व्याख्या करने के लिए प्रेरित किया जाए। उनकी जो मान लो आज जो चैप्टर करवा रहे हैं, जो उनकी पाठ्य पुस्तक है, उन्हें वो जितना हो सके मौखिक रूप से व्याख्या करें बोलकर। फिर उन स्टूडेंट को सूचनाओं के बारे में बोल बोल कर याद करवाएँ। जो मेन मेन पॉइंट्स होती हैं, सूचनाएँ होती हैं, उनको दोबारा रिपीट टू रिपीट बोल बोल कर रिपीट करवाया जा सकता है। फिर उन्हीं छात्रों को भाषा का ज्ञान करवाने के लिए एक वर्ड गेम या गायन विधि का प्रयोग किया जाए, ठीक है, या उनसे कोई गेम्स करवाई जा सकती हैं। वह शब्द दिया, एक शब्द दे दिया जाए, उन शब्दों के आगे दस शब्द बनाए जाए, ठीक है, ऐसी गेम कर। फिर उन्हीं स्टूडेंट्स को तेज़ आवाज़ में पढ़ने के लिए कहा जाए तथा वह उसे लिखित सामग्री में उंगली रख कर पढ़े। अब पहले तो वो जो चैप्टर पढ़ रहे हैं उनको ऊंचा ऊंचा पढ़ें, फिर दूसरा उसे फिंगर रख कर पढ़ें और फिर तीसरा उसे लिखित रूप में लिख कर उसका प्रयोग करें। फिर छोटे बच्चों को प्राय तेज आवाज़ में पढ़कर सुनाएँ, ठीक है। फिर जो उन्होंने पढ़ा है उन्हें लाउड साउंड होनी चाहिए। फिर जो शैक्षिक सूचनाओं को देने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें गीत संगीत विधि का भी प्रयोग किया, करवाया जा सकता है। अब स्टूडेंट्स को छोटे बड़े समूह में, ग्रुप में भी बांटा जा सकता है, विभाजित करके वो योजना बना सकें, ठीक है। ग्रुप में काम करने से ग्रुप में काम करें और अपनी योजना को तैयार करें। नेक्स्ट उन्होंने बात की दृश्य अधिगम के सहायक साधन, helping material of visual learning की, ठीक है। दृश्यात्मक अधिगम शैली में उन्होंने सबसे पहले बात की भाषा के विषय में। पढ़ाते समय जो स्टूडेंट हैं उन्हें दृश्यात्मक नमूनों का प्रदर्शन करें, यानी कि उन्हें विजुअल एड के द्वारा, यानी कोई वीडियो दिखाकर भाषा वर्तनी, शब्दावली और व्याकरण, विराम चिन्ह, जितनी भी आजकल की ग्रामर्स हैं बच्चों को जो आजकल के मॉडर्न स्कूल्स हैं उसमें विजुअल के द्वारा हर एक चीज़ सिखाई जाती है। अगर कोई उन्होंने ग्रामर का टॉपिक करवाना है तो पहले वो वीडियो दिखाते हैं, वीडियो के माध्यम से फिर उस चीज़ को आगे पढ़ाया जाता है। फिर चार्ट, ग्राफ, नक्शे के द्वारा या फिर जो मेन पॉइंट्स होते हैं उन्हें ब्लैक बोर्ड पे लिख कर उनका प्रयोग करवा सकते हैं। दूसरा, जो स्टूडेंट को प्रदर्शन विधि द्वारा पढ़ाएँ ताकि अधिगम अच्छे से हो सके, ठीक है। फिर उनको मौखिक निर्देश देते हुए मुँह से, यानी कि थोड़ा ऊँचा ऊँचा बोलकर बोलना सिखाएँ। फिर उसके बाद शांत व साफ सुथरा प्रशिक्षण करवाना चाहिए, शिक्षण देना चाहिए, फ्लैश कार्ड्स का प्रयोग करना चाहिए। वार्तालाप करते समय जहाँ तक संभव हो प्रत्यक्ष संबंध स्थापित करें। छात्रों को सूचना प्रदान करते समय संकेतक चिन्हों का प्रयोग करें, ठीक है। यानी कि ऐसी छोटी छोटी चीज़ों को वो आसानी से निर्देश देखकर, लिख कर आसानी से उसको समझ सके। अब एक टीचर के लिए नितांत आवश्यक है कि एक ऐसे वातावरण का निर्माण करें ताकि जो स्टूडेंट है वो अधिक से अधिक सुविधापूर्वक उसका अध्ययन कर सके, ठीक है। ऐसे हमें माहौल क्रिएट करना है कि ताकि वो जो बच्चा है उस चीज़ को आसानी से समझ सके। नेक्स्ट जो उन्होंने बात की स्पर्शात्मक अधिगम में सहायक साधन की, उन्होंने इसमें जो छात्रों के कौशल की बात की है उसमें उन्होंने जो स्टूडेंट्स हैं अधिगम के लिए उपयुक्त मात्रा में अधिकतम सामग्री जैसे नक्शा, वर्ग पहेली, गणितीय खेल, वैज्ञानिक यंत्र आदि का उपलब्ध करवाना। फिर दूसरा उनको खुला वातावरण उपलब्ध करवाना चाहिए। फिर शारीरिक क्रियाओं को प्रोत्साहित करना चाहिए। नए ऐसे विद्यालयों का निर्माण करना चाहिए जहाँ शारीरिक शिक्षा का विशेष ध्यान दिया जा सके। फिर स्टूडेंट्स को खेल खेल की विधि द्वारा अधिगम से यानी कि अधिगम उपलब्ध करवाने चाहिए। फिर स्टूडेंट्स को समय समय पर छोटी अवधि का अवकाश भी देना चाहिए। फिर ऐसा वातावरण का निर्माण करना चाहिए जिससे छात्र अध्यापक को निर्देश देने से पूर्व कार्य को स्वयं करें, जैसे कि ट्यूशन्स वर्क होते हैं, ठीक है। फिर उन्हें प्रस्तुतिकरण के माध्यम से अधिगम के अवसर देने चाहिए। यानी कि ऐसे धीरे धीरे सपोर्टिव मटेरियल देकर हम उन डिसेबिलिटी चाइल्ड का, चाइल्ड की हेल्प कर सकते हैं। या पहले उन्हें समावेशी विद्यालय के लिए एक सहायक साधन होने चाहिए। पाठन लेखन अधिगम शैली के सहायक साधन, श्रवण अधिगम में सहायक साधन, दृश्य अधिगम के सहायक साधन और स्पर्शात्मक अधिगम के सहायक साधन। ठीक है बेटा, तो ये था हमारा Resources room for inclusive education. ठीक है बेटा, ये टॉपिक हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपको इस वीडियो के बाद असाइनमेंट सेंड करूँगी और सब बच्चों ने जो असाइनमेंट है जिस डेट को मैं बोलूँगी उस डेट को आप लोगों ने सबमिट करवा देनी है। ठीक है बेटा, thank you, have a nice day.